साथियों, 2019 ये चुनाव राष्ट्रवाद और परिवारवाद के बीच का है। Nation First या Family First, इसके बीच का चुनाव है। भाइयों और बहनों, कर्नाटक में इस परिवारवाद के प्रतीक है कांग्रेस और जेडीएस दोनों। दोनों ही पार्टियां जनता से जितनी कटी हुई है उतनी ही सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार से जुड़ी हुई है। इनके लिए आपकी आवश्यकताएं, देश की जरूरतें, इसकी उनको परवाह नहीं है। लेकिन उनकी प्राथमिकता है खुद का स्वार्थ, परिवार का स्वार्थ। और उनका मिशन क्या है? उनका एक ही मिशन है, कमीशन। अब पहले कांग्रेस की अकेली सरकार थी तो मिस्टर टेन परसेंट थे, याद है ना मिस्टर टेन परसेंट? हाँ, अब दो, दो की जोड़ी बन गई तो टेन परसेंट इनके और मिस्टर टेन परसेंट दूसरे के। अब, अब कर्नाटक का ट्वेंटी परसेंट चल रहा है। साथियों, जब परिवार की ही चिंता होती है तो वहीं क्वात्रोची मामा और मिशेल मामा जैसे दलालों का उनको पाला पोसा जाता है। बोफोर्स से लेकर हेलीकॉप्टर घोटाले जैसे पाप वहां किए जाते हैं। साथियों, कांग्रेस की करनी देखिए, वोट खरीदने के लिए अब उसने बच्चों और गर्भवती महिलाओं के हक का पैसा भी लूट लिया है। उसने इस लोकसभा चुनाव में एक और घोटाला कर डाला है, तुगलक रोड चुनाव घोटाला। मुझे भला पर लगता है कि आपको ये तुगलक रोड क्या है मालूम नहीं है।
बताऊं? बताऊं? दिल्ली में एक तुगलक रोड है, वहां एक बहुत बड़े नेता का घर है। तो ये पिछले दिनों तुगलक रोड चुनावी घोटाला हुआ है बहुत बड़ा। आपने टीवी पर देखा कि नहीं देखा मुझे मालूम नहीं, यहां के अखबार वाले छापने की हिम्मत करते हैं कि नहीं मुझे पता नहीं। मध्य प्रदेश में जहां कांग्रेस की सरकार बने अभी कुछ ही महीने हुए हैं, वहां से सैकड़ों करोड़ रुपए चुनाव के लिए दिल्ली भेजे गए हैं। ये पैसे कुपोषण के शिकार बच्चों के लिए थे, मासूम बच्चों की भूख मिटाने के लिए थे, लेकिन कांग्रेस इतनी निर्दयी है कि उसने गरीब बच्चों के मुंह से निवाला भी छीन लिया। अब तक हम सुनते आए थे डिफेंस डील में कांग्रेस का पंजा, जमीन की डील में कांग्रेस का पंजा, पनडुब्बी की डील में कांग्रेस का पंजा, हेलीकॉप्टर की डील में कांग्रेस का पंजा, लेकिन अब तो मासूम बच्चों के खाने पर भी, मासूम बच्चों की थाली लूटने का काम इन लोगों ने किया है। पांच साल से सत्ता से बाहर रहने वाली कांग्रेस कितनी भूखी है ये आप भी देख रहे हैं। चुनाव आते जाते रहेंगे, लेकिन बच्चों की थाली छीनकर कांग्रेस ने जो पाप किया है वो कभी नहीं धुल सकता है।